देखा जो तुझे देख।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? गुड आफ्टरनून। आज की वीडियो मैंने दोपहर से शुरू की है, तो आज मैं बना रही हूँ पिट्ठा फिर से। <laughs> आप कहोगे कि रोज़ पिट्ठा बनाती है, बच्चों को बहुत पसंद है पिट्ठा। और बस और ज़्यादा कुछ सब्ज़ी थी भी नहीं तो पिट्ठा ही मंगा लिया था। मसालेदानी में मसाले नहीं थी तो बस वही कर रही थी, नमक, धनिया, हल्दी, ये सब ख़त्म हो रहा था, मिर्च, तो इन्हीं को मैं मसालेदानी में कर रही हूँ। मैंने धोई थी ये, दो तीन दिन हो गए सारी साफ़ की थी। इसमें जो मसाला गिरा हुआ था नीचे वो भी सारा साफ़ कर दिया था। इसमें गिर ही जाता है कितना भी उससे कर लो देखभाल के, पर फिर भी गिर ही जाता है थोड़ा बहुत। तो अभी मैं मेथी ले ली है, जीरा ले लिया है, मेथी और जीरे का ही छोंक लगाऊँगी। नवरात्र में प्याज नहीं खा रहे हैं बिल्कुल भी, तो मैं सब्जी में छोंक जीरे का ही लगा रही हूँ। पिट्ठा है तो इसमें मेथी भी डाल दूँगी। अभी बस टमाटर भी काट लिए हैं दो, पिट्ठा भी काट के धो के रखा हुआ है, इसमें छोंक लगा देती हूँ। उसके बाद थोड़ी सी डस्टिंग भी करनी है, बहुत ज़्यादा धूल रहती है, रोज़ ही साफ़ करना पड़ता है, नहीं तो फिर बहुत ही परत चढ़ जाती है धूल की अगर एक दिन ना करें। बस पिट्ठा छोंकने के बाद फिर वही करूँगी। और यहाँ पे दीवार में ना पता नहीं क्या हो रहा है, सिलन सी आ रही है, सारा सीमेंट और सारा रंग उतर के नीचे गिर रहा है यहाँ से, पता नहीं क्या हो रहा है। यहाँ पे टैंक का पानी आता है पाइप में, पता नहीं उसकी वजह से हो रहा है या वो कहीं पे लीक हो रहा है, दिखाना पड़ेगा। मिस्त्री के यहाँ गए थे पर वो मिला नहीं था। और यहाँ पे सारे में ऐसे ही बुरा हाल हो रहा है, इधर दूसरी दीवार पे भी और ये वाली दीवार भी देखिए कैसे हो रही है। तो हमारा किचन यहाँ पे वैसे अच्छा तो लग रहा है, ठीक लग रहा है। यहाँ पे थोड़ी सी मुझे वो करनी है डेकोरेशन, तो और भी अच्छा लगेगा। बस जब खड़े होके करते हैं काम, खाने पीना बन खड़े होके बनाते हैं, ऐसी आदत हो जाती है। बैठ के थोड़ी सी प्रॉब्लम तो हो रही है, पर धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी आठ नौ दिन तक तो। अब सारे काम ही खड़े खड़े हो गए हैं, आदत ही नहीं रही बैठने की। तो जो काम हम दो मिनट में ख़त्म कर लेते थे उसमें दस मिनट लग जाती है बैठ के। अभी बस मैं पिट्ठा को छोंक लगाने के बाद फिर कमरे में आ गई थी। पहले मोनिका वाले कमरे की डस्टिंग कर लेती हूँ, फिर बड़ी दीदी का रूम साफ़ करूँगी, उसके बाद करूँगी अपने वाला। अपने वाले का पता नहीं टाइम भी बचेगा या नहीं, पर पहले इनका कर लेती हूँ अपने का, तो फिर मैं बाद में भी कर लूँगी, शाम के टाइम में कर लूँगी, क्योंकि अभी मुझे दोपहर की रोटी बनानी है। सब्ज़ी तो बनने लग रही है, सीटी आ गई है इसमें दो, एक और आ जाएगी तो मैं गैस बंद करके आ जाऊँगी। और इधर से खिड़की में से बहुत ज़्यादा धूल आती है तो मैं उसी को साफ़ कर रही हूँ। ड्रेसिंग की छत पे भी बहुत ज़्यादा धूल थी, वो भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दी। बेड भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया। और अभी ये बेडशीट डाल दूँगी, बेडशीट भी मैंने झाड़ ली थी, तो एक बार और झाड़ के इसको भी डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आप सबको पसंद आने वाला है। आप सब बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी, कमेंट कर रहे थे कि अपना सूट कलेक्शन दिखाना, तो आज मैं आप सबके साथ में अपने सूट की वीडियो भी शेयर करने वाली हूँ। कैसे कैसे सूट हैं और कितने हैं गर्मियों के, नए भी हैं, नए तो अब वैसे थोड़े रह रहे हैं, मैंने घर पहनने निकाल लिए हैं सारे। और अभी जो हमने पेड़े बनाए थे वो अच्छे से नहीं बन पाए थे अब की बार, तो फिर मम्मी उन पेड़ों की कढ़ाई में चढ़ा के बर्फ़ी बना रही हैं। इसमें मावा भी काफ़ी है, बुरा पड़ा हुआ है और इसको अच्छे से वो करके चला के खूब देर तक इन्होंने इसको ऐसे ही चलाया और फिर इसकी बर्फ़ी जमा दी। बहुत टेस्टी बनी थी बर्फ़ी। पेड़े तो पता नहीं अब की बार ख़राब ही हो गए थे हमारे, बहुत ही घुले घुले से बन रहे थे।
हैं? ना बनाइए चमचा बना
अच्छा बना।
क्या ना बना स्वाद ये तो बना मैं तो देख बढ़िया टेस्टी है
चाशनी को खूब खदकाने के बाद जब ये टाइट सी हो गई थी तब हमने परात में घी लगा के इसको इसमें जमा दिया है। वैसे मम्मी थाली में कह रही थी, मैंने सोचा परात ही दे देती हूँ, उसमें अच्छे से जम जाएगी, थाली में दो बार करना पड़ेगा, पर ये इसमें पूरी में आ भी नहीं पाई, थोड़ी से जगह रह गई थी। तो फ्रेंड्स लीजिए, मिल लीजिए मोनिका से भी, मोनिका भी आ गई है आज और आप सबकी बहुत रिक्वेस्ट थी कि अब की बार मोनिका से मिलवाइएगा, तो बस मोनिका आपसे मिल ली। और देखिए अभी कैमरे के सामने नहीं आती, शर्माती है और इसी वजह से मैंने बस थोड़ी सी वीडियो डाली है। आप सब बोल रहे थे कि मोनिका से मिलवाना और यहाँ पे मैंने शाम की जोत भी लगा दी है। मोनिका खाना बना रही है, मैं मशीन लगाऊंगी। भाई साहब कपड़े लाए थे उनके भी धोने हैं और बच्चे खेत में से आए हैं, आज एक बोया था तो ये भी निकालेंगे, इनके भी धुल जाएंगे। फिर कल बृहस्पतिवार हो जाएगा, कल नहीं धुलेंगे। बुआ जी भी अभी अभी आई हैं, मम्मी और बुआ जी को मैंने चाय दे दी है। मम्मी का मन कर रहा था चाय को, तो फिर मैंने बुआ जी को भी दे दी। वैसे बुआ जी मना कर रही थी, फिर मैंने कहा थोड़ी सी है पी लो आप भी। तो यही है मेरे सबसे छोटे वाले देवर, आज ही आए थे ये वहाँ से दिल्ली से और फिर डायरेक्ट मोनिका को लेके ही आए हैं घर। तो अभी मोनिका का सामान सारा ऐसे ही रखा हुआ है, इसको भी सिंगवाना है। छोटे से कुशन भी लाई है सोफ़ों के लिए और ये सामान मम्मी ने लिया है सुबह में ही, क्योंकि आज दीदी ने कहा था कि मेरे लिए सामान ले देना, बड़ी जीजी का है ये सारा सामान। हमने भी अपना टप लिया है एक छोटा सा बर्तन धोने के लिए। एक ये पलिया है छोटी सी टोकरी और एक टोकरा ये है, इसमें बर्तन रखने के लिए लिया है। और एक डब्बा है, एक पटड़ी है प्लास्टिक की और टप भी है। तो सारा सामान बहुत ही अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे सरसों के कट्टे लगे हुए हैं सारे। इस कमरे में होश नहीं है, बेहोश है ये कमरा, इतना ज़्यादा सामान है इसमें। स्टोर रूम से बना हुआ है ये वाला रूम हमारा। ये कूलर का डब्बा था, बच्चों ने काट के इसको एटीएम बना दिया है, बैंक बना दिया है। इसमें खेलते हैं कि ये हमारा बैंक है, एटीएम से पैसे निकाल लो जिसको निकालने हैं।
ये वीडियो मेरी सुबह की है, सारे में झाड़ू लगा दी थी मैंने और अभी बस पशुओं का काम रह रहा है। जब लाइट आएगी तभी उनको नहला दूँगी, उनके नीचे धो दूँगी। मैंने सोचा थोड़ा सा आप सबको हाउस टूर करा देते हैं नीचे का। तो सारे में साफ़ सुथरा पड़ा हुआ है, अगर हवा चलेगी तो फिर ऐसा ही हो जाएगा। तो मैं अभी बाद में झाड़ू लगाने के बाद मैंने सोचा जिन्ना भी सकेर देते हैं, मैं इसको भूल गई थी। तो जिन्ने में भी झाड़ू लगा देती हूँ, जिन्ने में बहुत कूड़ा रहता है इसमें, रेत, मिट्टी और जो मशीन पे से कुट्टी आती है वो भी, इसको मैं झाड़ू लगा के नीचे उठा दूँगी। नहीं तो वहाँ तो मैंने सारे में लगा दिया झाड़ू, बस जिन्ना रह रहा था, ऊपर भी सारे में लग चुकी है। बस आने के बाद फिर नहा के पूजा करूँगी। अभी तो नहीं नहाऊँगी, पहले पशुओं को नहलाऊँगी, उसके बाद नहा के पूजा करूँगी। दस, साढ़े दस तो बज ही जाएँगे काम में, जब तक काम ख़त्म होगा मेरा। तो वो भी मेरा दोपहर का सारा काम हो गया था, उसके बाद मैंने सोचा प्रेस कर लेते हैं कपड़ों को और आपके साथ में शेयर कर लेते हैं वीडियो। आप बहुत दिनों से बोल रहे थे कि अपना सूट कलेक्शन दिखाना, तो वैसे तो आपने ये कपड़े मुझे पहने हुए देखा ही है, पर फिर भी मैंने सोचा सारे ही सूट दिखा देते हैं। ये अभी तो थोड़े बहुत रह भी गए सेप में है। एक तो ये सूट है, इसको तो मैं डेली यूज में पहनती हूँ। एक सूट हो रहा है मेरे पास, दो सूट मेरे पास येलो हैं, बल्कि तीन है, एक पुराना हो रहा है, वो तो रिटायर ही हो गया। तो अभी मैं दिखा देती हूँ अपने और भी सूट, और छोटी अलमारी में रखे हुए हैं मैंने। एक ये है पीला और एक ये वाला है, ये मैं दीदी की शादी से पहले लाई थी शादी में पहनने के लिए, पर पहन नहीं पाई इसको मैं। ये फिरोक टाइप है कुर्ती और ये इसके नीचे प्लाजो है। तो मैं इसको एक दिन पहना भी था, फिर मुझे इसमें गर्मी लगी, मैंने निकाल दिया। और इसको भी आपने पहले देखा ही है वीडियो में, कई बार पहन चुकी हूँ इसको भी। और अभी जो सेप में है नए कपड़े वो भी दिखा देती हूँ। वैसे तो आपने इनमें से देख रखे हैं सारे ही। एक ये वाला है, इसको मैं सोच रही हूँ डेली यूज में निकाल लूँगी अब। और एक ये है ब्लू, ये तो मैंने अभी सिलवाया था, आप सबको भी पसंद आया था। और ये पिंक, पिंक भी मैंने कई बार पहना हुआ है, ये भी आप सबने कई बार देखा है। और इधर सारे कपड़े अक्की के पापा के हैं और ये मेरे डेली यूज के हैं, इनको भी आपने देखा ही है। बस यही हैं सारे सूट। एक दो जोड़ी सूट छूट भी गया होगा तो जो इनके पीछे रखे हुए हैं। और अभी मैंने बहुत से निकाले भी नहीं हैं, बेड में रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा भाई है, मामा का लड़का, जो अब इस दुनिया में नहीं है। इसके फ़ोटो रोज़ देख के मैं एक बार तो रो ही लेती हूँ दिन में, बहुत याद आती है इसकी, क्योंकि ये कभी भी भाई की कमी महसूस नहीं होने देता था। ऐसा नहीं लगता था कि ये मेरे मामा का लड़का है, ऐसा लगता था कि मेरा खुद का ही भाई है, क्योंकि मैं बचपने से इनके पास में रही हूँ, इनको देखा है, खिलाया है गोद में, तो बहुत दुख होता है। और इनके फ़ोटो जब मैं देख लेती हूँ, आँखों से आंसू ही निकलते हैं। इसके बहुत शौक़ था इसे फ़ोटो शूट करवाने का और घूमने का, जगह जगह घूमने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, पर इतनी सी उम्र में ही अपने सारे शौक़ पूरे कर गया और हमको रोता हुआ छोड़ गया। दो बच्चियाँ हैं इसकी, बहुत ही मासूम प्यारी। उनको, उनके बारे में जब सोचते हैं तो दिल बहुत ज़्यादा दुखता है और आप समझ ही सकते हैं क्या हालत होती है जब कोई अपना छोड़ के चला जाए इस तरह से। मैंने सोचा आप सबको भी मिलवा देते हैं, अब तो ज़िंदगी भर नहीं मिलवा सकती मैं इनसे आपको फेस टू फेस। फ़ोटो में ही रह गया है बस, फ़ोटो में यादें रह गई हैं। आई होप आप सबको इसके इतने अच्छे अच्छे फ़ोटो पसंद आए हो और कितने एक्शन से फ़ोटो खिंचवाए हैं। देखिए कितना प्यारा लग रहा है हर फ़ोटो में, हर फ़ोटो में अलग अंदाज है। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसको हम कभी भी नहीं भुला सकते।
एवरीवन, कैसे हो आप सब? आप सब भी ठीक होंगे। तो आप सबसे बात नहीं हो पाई थी, मैंने सोचा बात कर लेते हैं, वीडियो का एंड भी कर लेते हैं। बाल बच्चों ने शोर मचा रखा था तो इसी वजह से मैं स्टोर रूम में आई हूँ। और ये दुपट्टा मम्मी का है, कैसा लग रहा है बताइएगा ज़रूर। और इस वीडियो को यहीं पे एंड कर लेते हैं। अगर आप सबको वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी अगर अभी तक नहीं किया है, मुझे कमेंट भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए और हैप्पी नवरात्रि। अब तीसरा नवरात्रा है आज और मैं अब की बार सोच रही हूँ नौ के नौ रहूँ, क्योंकि अट्ठे में ही हमारे यहाँ व्रत खोल देते हैं। इस बार मैं सोच रही हूँ कि नौवें दिन खोल दूँगी व्रत। इस बार मैंने अखंड जोत भी लगाई है, अखंड जोत जलाई है। तो आप सबके प्यार और सपोर्ट की वजह से मेरी मनोकामना भी पूरी हो जाए जल्दी। अगर आप सब सपोर्ट करेंगे तो मेरी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाएगी। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चलिए तो अब चलते हैं, मिलते हैं कल।